तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आदि पुरुष के बाद अब एक और रामायण हमको देखने को मिलेगी, यानी कि दोस्तों nitesh tiwari की रामायण का एक बहुत ही प्यारा और एक बहुत ही अच्छा अपडेट निकल के आया है, जिसको सुनने के बाद मैं भाई मैं खुद भी बहुत ज्यादा सेटिस्फाई हुआ हूं। और देखो, कहते हैं ना कि जो मूवी या जो भी काम अच्छा चलने वाला होता है या अच्छा होने वाला होता है तो उस काम में स्टार्टिंग से ही एक चीजें, एक कामयाबी वाली चीजें दिखने लग जाती हैं। अब अगर मैं दोस्तों स्टार कास्टिंग की बात करूं तो स्टार्टिंग में राम के रोल में रणबीर कपूर आपको देखने को मिल रहे थे और रणबीर कपूर काफी जच रहे हैं और उनको पसंद भी किया जा रहा है। और तो और अगर आप इमेजिन भी करेंगे उनको एक राम के रोल में देखने के लिए तो उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका चेहरा, मतलब एक जच रहा है कि हाँ यार ये जो एक भोला भाला फेस है वो जच सकता है। दूसरे में हमने आलिया भट्ट का नाम सुना था कि आलिया भट्ट का नाम जुड़ रहा है सीता के जो एक कैरेक्टर में, सीता जी के कैरेक्टर में एक नाम जुड़ रहा है, लेकिन कुछ डेट्स की वजह से, कुछ जैसे कि रिलीज मूवी की जो शूट डेट होती है उसकी वजह से आलिया भट्ट ने अपना नाम इस मूवी से ले लिया। और उसी के साथ में जो हमें तीसरा नाम यानी कि रावण का नाम जुड़ रहा था यश साहब, यानी कि रॉकी भाई के जो है उनके कैरेक्टर को जो है आ रहा था नाम। तो अब जो है दोस्तों फाइनल जो एक स्टार कास्ट निकल के आई है वो दोस्तों काफी कमाल कर देने वाली है। मैं ये मानता हूं कि बहुत सारे जितने भी एक यूट्यूबर हैं उसमें से काफी लोगों ने एक बात कॉमनली बोली थी कि अगर आलिया भट्ट सीता जी के रोल से जा रही हैं तो उनकी जगह साई पल्लवी को ले, क्योंकि उनका जो फेस है वो थोड़ा सा धार्मिक चीजों को दर्शाता है, उनका जो एक फेस है वो एक धार्मिक है और उनसे सीता जी के रोल में पब्लिक बहुत जल्दी कनेक्ट कर लेगी। और दोस्तों वही हुआ, उन लोगों ने उसी चीज को करा कि जो पब्लिक चाह रही है वही कर दो। तो साई पल्लवी को दोस्तों रामायण में सीता जी के रोल में इन्होंने फाइनलाइज कर लिया है और वो भी तैयार हो चुकी है। तो अब स्टार कास्ट जो इनकी मेन है वो है राम के रोल में रणबीर कपूर, यश है रावण के रोल में एंड सीता जी के रोल में है साई पल्लवी। अब दोस्तों मैं आपको इस मूवी से रिलेटेड अंदर की कुछ ऐसी बात बताने वाला हूं जो कि आपको पता भी नहीं होंगी। भाई इनके जो प्रोड्यूसर हैं वो है मधु मंतेना। इन्होंने और nitesh tiwari ने इस बात की अनाउंसमेंट कर दी थी 2020 में और इन्होंने ये बोला था कि हम एक रामायण बेस्ड मूवी लेके आएंगे जो कि बहुत जल्द आने वाली है। हम लोग उस पर काम स्टार्ट कर रहे हैं स्टार कास्ट के ऊपर। स्टार कास्ट क्या होगी वो अभी हम जो है प्लान कर रहे हैं। तो प्लान करते करते कभी किसी का नाम जुड़ा, कभी किसी का, कभी ऋतिक रोशन का नाम जुड़ रहा था, कभी किसी का। तो फाइनलाइज अभी इन दोनों, इन तीनों कैरेक्टरों की कास्टिंग जरूरी थी कि इन तीनों में कौन होने वाला है। और दोस्तों एक और बात निकल के आ रही है कि जो अपना जो लक्ष्मण जी के रूप में, जो लक्ष्मण जी के कैरेक्टर में जो एक कैरेक्टर प्ले करेंगे वो दोस्तों रितेश देशमुख का नाम जुड़ रहा है। रितेश देशमुख का नाम दोस्तों इस मूवी के साथ जुड़ रहा है। अब देखते हैं कि भाई ये बात सच होती है या नहीं होती, क्योंकि रितेश देशमुख का जो फेस है वो भी काफी दोस्तों धार्मिक लेवल का, अगर क्लीन शेव करा दो तो लगते हैं। तो दोस्तों ये र्यूमर बन रहा है, अब देखते हैं बात तक बात कहां तक सच है।
बाकी दोस्तों Nitesh Tiwari and team have been working actively on creating the world of Ramayana and the blueprint is finally already. The VFX plates are prepared by the Oscar winning company DNEG and its world that would blow away the minds of audience. However, the strength of Ramayana won't be the visual by the simplistic storytelling and compelling inter-character emotions. मतलब दोस्तों जो एक ऑस्कर विनिंग एक कंपनी है डिनेग, उसके हाथ में इन्होंने वीएफएक्स एंड ब्लूप्रिंट्स का काम जो है दिया है, जो कि दोस्तों काफी अच्छी है। और तो और अब ये लोग आदि पुरुष से एक अकल पकड़ चुके हैं कि भाई आदि पुरुष में जो लोगों को पसंद नहीं आया था हम लोग वही काम करेंगे। मतलब वीएफएक्स पे इनका टोटल जो एक नजर होगी, जो एक फोकस होगा, वो दोस्तों वीएफएक्स पे ज्यादा होगा। एक्टिंग का बात, एक्टिंग का जो है इन्होंने मसला इसलिए हल कर दिया क्योंकि एक्टिंग में सबसे पहली बात तो यह है कि कैरेक्टर को इन्होंने बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट लिया है कि कौन कनेक्ट कर जाए, और तीनों ही कैरेक्टर अपने अपने आप में दोस्तों बहुत ही बड़े कलाकार हैं। तीनों ही, यश कह लो, साई पल्लवी कह लो एंड रणबीर कपूर की तो दोस्तों क्या ही बात की जाए, दोनों ही कलाकार। जब भी तो इन्होंने तीनों जो फिल्म मूवी के जो बड़े तीन स्तंभ हैं वो दोस्तों काफी दमदार लिए। चौथा स्तंभ भाई जो है I think I think Lakshman ji का हो रहा है, I think उसमें रितेश देशमुख का नाम आ रहा है। आप देखते हैं कि वो इस मूवी को करते हैं या फिर उनको भी दोस्तों रिमूव करके किसी और को लिया जाता है। तो फिलहाल दोस्तों मूवी की दोस्तों कास्टिंग तो मैंने आपको बता दी। एंड भाई मूवी दोस्तों जो फर्स्ट पार्ट होगा मूवी का, मतलब मूवी के I think part by part movie आएगी और इस फर्स्ट पार्ट का नाम होगा सीता हरण। और तो और जो यश का जो कैरेक्टर है दोस्तों, रावण के शूट के लिए ये लोग पंद्रह दिन I think Sri Lanka में जाके शूट करेंगे और उसके बाद में मतलब पहला जो पार्ट होगा वो टोटल आपको राम और सीता जी के ही इर्द गिर्द घूमेगा फर्स्ट पार्ट। लेकिन सीता जब हरण हो, मतलब जैसे दिखाते हैं कि सीता का जब हरण हो जाता है और उसको बचाने के लिए राम एंड लक्ष्मण जी जाते हैं, तो वहीं पे I think first part का एंड होगा। लेकिन दोस्तों चीजों को बहुत ज्यादा गहराइयों के साथ दिखाया जाएगा, बहुत ज्यादा रिसर्च की है इन लोगों ने। I think nitesh tiwari ने बहुत ज्यादा इस मूवी को लेकर रिसर्च की है और भाई करना भी चाहिए, करना भी चाहिए क्योंकि एक तो आस्था जुड़ी हुई है लोगों की, और मैं मानता हूं कि भाई आदि पुरुष जितनी लोगों को ना पसंद आई थी ये लोगों को उतनी ही पसंद आने वाली है। और ये मूवी लगभग लगभग दोस्तों तीन हजार करोड़ का भाई बिजनेस कर सकती है कि जिस हिसाब से इस मूवी को दोस्तों दिखाया जा रहा है। जैसे ब्रह्मास्त्र के पार्ट बाय पार्ट आ रहे हैं, इसी तरीके से इसके भी दोस्तों पार्ट बाय पार्ट आएंगे। तो फिलहाल दोस्तों बताओ कितना एक्साइटेड हो इस मूवी के लिए। और हाँ, इसकी शूटिंग दोस्तों मैं आपको बता दूं फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी, फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी और अगस्त में जाके इस, इसकी शूटिंग रैप अप होगी। लेकिन नेक्स्ट ईयर 2024 में इसकी फरवरी में शूटिंग स्टार्ट होगी और अगस्त 2024 में इसकी रैप अप हो जाएगी। और 15 दिन का शूट लगेगा जुलाई में, जो कि श्रीलंका जाके ये लोग करेंगे, वो भी यश के साथ में। तो भाई बताओ कितने एक्साइटेड हो मूवी के लिए, नीचे कमेंट में जरूर बताओ। तो मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में। And and thanks for watching.